How are you? जैसा कि हम लोगों ने पिछले वीडियो में डिस्कस किया था, कुछ क्वेश्चन हम लोगों ने क्यूबिक पॉलिनॉमियल के सॉल्व किए थे और डिवीज़न एल्गोरिथम से, ठीक। आज उसी में उसी टॉपिक्स को कंटिन्यू करते हुए कुछ क्वेश्चन NCERT से कुछ एग्जाम्पल के क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। तो आइए देखा, जैसे मान लो पहला क्वेश्चन है ये हमारा कि find the zeros of the polynomial by factorization method and verify the relationship between zeros and coefficients. तो आप यहाँ पे देख रहे हो वेरिएबल टी है, तो हमने क्या किया, इस पॉलिनॉमियल का नाम दे दिया लेट पी टी। इसके बाद फाइव सेवन जा थर्टी फाइव, थर्टी फाइव के ऐसे दो फैक्टर करो जिसका सम बारह आ जाए, seven plus five is equal to twelve. Factorise कर दिया हमने तो इसके दो फैक्टर आ गए। जीरोस पता करने के लिए पीटी को जीरो से इक्वेट कर देंगे तो एक हमारा जीरोस मिल जाएगा t is equal to minus one और दूसरा मिल गया t is equal to minus five, seven by five. एक को हमने अल्फा बना लिया, दूसरे को हमने बीटा बना लिया। क्लियर। अब इसके बाद हमें वेरीफाई करना था, तो आपने पढ़ा है सम ऑफ द जीरोस, तो सम ऑफ द जब जो जोड़ो जोड़ेंगे दोनों को तो ये आपका माइनस ट्वेल्व अपन फाइव आ रहा है। और रूल क्या होता था, sum of the minus b upon a या coefficient of minus coefficient of t upon coefficient of t square. तो आप देख रहे हो कोफिशिएंट ऑफ टी आपका ट्वेल्व है और coefficient of t square five है, ये वेरीफाई हो गया। इसी तरह से प्रोडक्ट ऑफ द जीरोस करते थे तो अल्फा इंटू बीटा करते थे तो ये सेवन बाई फाइव आएगा, तो कॉन्स्टेंट सेवन है और इसका coefficient of t square five है, तो ये वेरीफाई हो गया। ठीक, इसी तरह से एक आइए दूसरा क्वेश्चन देखिए, NCERT में भी आपका है ये क्वेश्चन, बड़ा अच्छा क्वेश्चन है। कह रहा कि ये एक पॉलिनॉमियल है, क्यूबिक पॉलिनॉमियल है, इसके तीन जीरो इस फॉर्म पे दे रखे हैं, a, a plus b, a plus two b. Arithmetic progression आगे पढ़ाया जाएगा आपको। तो कह रहा आप ए और बी की वैल्यू फाइंड आउट करो और फिर इसके जीरोस की वैल्यू पता करो। तो सबसे पहला काम क्या किया हमने, इस पॉलिनॉमियल का नाम दे दिया let p x, x cube minus six x square plus three x plus ten. जब आप इसको a x cube plus b x plus c a c x plus d से कंपेयर करोगे तो a is equal to one, b minus six, c three और डी हमारा टेन आ गया। हमने क्या किया कि एक को अल्फा को ए बना लिया, बीटा को ए प्लस बी, गामा को ए प्लस टू बी। फार्मूला हमने पढ़ा है alpha plus beta plus gamma minus b upon a होता है, तो अल्फा बीटा की वैल्यू लिख दी हमने। तो यहाँ से हमें ए और बी में एक रिलेशन मिल गया।
A plus B is equal to two. फिर हम लोगों ने पढ़ा था कि alpha into beta into gamma जो होता है माइनस डी अपान ए होता है, तो अल्फा की जगह ए, बीटा की जगह बी, गामा की जगह ए प्लस टू, और डी की वैल्यू यहाँ पे देखिए कंपेयर किया था, D is equal to ten था और A is equal to one था, पुटअप कर दिया हमने। फिर जब इसको सॉल्व करेंगे तो यहाँ पे आने लगा, तो अब क्या करेंगे, अभी जो पीछे इक्वेशन में वन था हमने, इस इक्वेशन वन से हम क्या करेंगे, in place of this A plus B two लिख देंगे और किसी एक वेरिएबल में सबको बदल लेंगे। तो हम क्या कर रहे हैं कि सबको वेरिएबल ए में बदलना है, तो इसके बाद ये जो बी दिख रहा है इस बी की जगह टू माइनस ए लिख देंगे और ये पूरा सिस्टम हमारा एक वेरिएबल में बदल जाएगा। मल्टीप्लाई कर रहे हैं तो ये क्वाड्रेटिक इक्वेशन आ गया। फाइव के ऐसे दो फैक्टर करेंगे जिसका डिफरेंस फोर आ जाए, फाइव पंजा फाइव, फैक्टराइज करेंगे तो ए माइनस फाइव और ए प्लस फाइव आएगा। इस तरह से क्या मिल जाएगा हम लोग को कि this into this A minus five into A plus one is equal to zero, तो या तो ए माइनस फाइव जीरो होगा या तो A plus one. If A minus five is equal to zero तो क्या होगा आपका, तो A is equal to five आ जाएगा, या A plus one is equal to zero. तो अब क्वेश्चन ये होगा कि जब हमारा ऐसे आ गया तो अब दो चीज़ें, एक ही वैल्यू आ गई, एक वैल्यू हमें ये मिल गई और एक वैल्यू हमें यहाँ से मिल जा रही है इस तरह से। जब a is equal to five है तो b कितना होगा, तो इक्वेशन वन में a plus b is equal to कितना था, टू था, तो b की वैल्यू माइनस थ्री आ जाएगी। अगर a is equal to minus one है तो फ्रॉम इक्वेशन वन b की वैल्यू थ्री आ जाएगी। जब a और b की वैल्यू निकाल लिया तो हम लोगों ने a बराबर अल्फा a था, बीटा a प्लस बी था, gamma a plus two b था। A और b की वैल्यू पुटअप करेंगे तो दोनों केस में पहले वाले में अल्फा की वैल्यू फाइव मिलेगी, बीटा की वैल्यू टू और गामा की माइनस सिक्स। इसी तरह सेकेंड केस में a is equal to minus one, b is equal to three होगा तो अल्फा की वैल्यू माइनस वन मिलेगी, बीटा की वैल्यू टू मिलेगी और गामा की वैल्यू फाइव मिलेगी। इस तरह से हमारे इस जो क्यूबिक पॉलिनोमियल था इसके जीरोस हम लोग फाइंड आउट कर लेंगे। ठीक, इसके बाद देखिए, इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन जो आपका है, इस क्वेश्चन को देखो ध्यान से। इस तरह का पीछे लगाया था हम लोगों ने, कह रहा था कि अगर अंडर रूट टू इस क्यूबिक पॉलिनोमियल का जीरोज है तो अदर जीरो, तो आपको पता है ये क्यूबिक पॉलिनोमियल है। अगर ये क्यूबिक पॉलिनोमियल है तो इसके एटमोस्ट थ्री रियल रूट्स होंगे। तो सबसे पहला मेथड होता है इस पॉलिनोमियल का हमने नाम दे दिया। अब लिखेंगे since under root two is a zeros of P x, तो x minus under root two is a factor of P x. हम क्या करेंगे, इस पॉलिनोमियल पी एक्स को x minus under root two से डिवाइड करेंगे। जब डिवाइड करेंगे तो जब पहला स्टेप क्या होगा, जब सिक्स एक्स क्यूब को आप एक्स से डिवाइड करोगे तो सिक्स एक्स स्क्वायर। अब सिक्स एक्स स्क्वायर का इसमें मल्टीप्लाई करेंगे और लाइक टर्म के नीचे लाइक टर्म लिखेंगे तो ये तो हमारा कैंसिल हो गया।
और यहाँ पे ये सिक्स अंडर रूट टू है तो ये सेवन अंडर रूट टू और रिमेनिंग टर्म को हमने नोट कर लिया। अब सेकेंड स्टेप की बात करते हैं तो जब आप सेवन अंडर रूट टू को एक्स एक्स स्क्वायर को एक्स से डिवाइड करोगे तो आप सेवन अंडर रूट टू से मल्टीप्लाई कर दोगे। तो seven under root two x square और ये जब मल्टीप्लाई करेंगे तो ये सेवन टू जा फोर्टीन एक्स आ जाएगा। लाइक टर्म के नीचे लाइक टर्म लिखेंगे, साइन चेंज करके इसको कैंसिल कर देंगे। ये चौदह प्लस चार एक्स आ गया। इसके बाद क्या करेंगे, नेक्स्ट स्टेप में जब फोर एक्स को एक्स से डिवाइड करेंगे तो एक्स आ जाएगा आपका, यहाँ पे आ गया। अब फोर से मल्टीप्लाई कर देंगे और रिमाइंडर जीरो आ गया। जब रिमाइंडर जीरो आ गया तो हम लोग जो डिवीजन एल्गोरिथम था तो उसमें डिविडेंड को लिखते थे divisor into quotient plus remainder. तो हम क्या करेंगे, अब इस पॉलिनोमियल पी एक्स को आपका डिवाइजर था x minus under root two और अभी जो डिवाइस करके लिखा था हमने ये हमारा डिविडेंट आ गया, डिवाइजर सॉरी ये कोशिएंट आ गया, रिमाइंडर तो जीरो है। अब क्या करेंगे, बाद वाले इसके फैक्टर करेंगे तो सिक्स फोर ज़ा ट्वेंटी फोर, ट्वेंटी फोर के ऐसे दो फैक्टर करेंगे कि जिसका सम सेवन अंडर रूट टू आ जाए। तो आप ट्वेंटी फोर का कैसे आप फैक्टर करोगे ये आप बताओगे। तो ट्वेंटी फोर का अगर फैक्टर करना है आपको तो आप कैसे करोगे कि ये चीज़ आए। तो यहाँ पे जैसे फैक्टर लिखा है इन्होंने तो ये कैसे इन्होंने फैक्टराइज किया, सबसे इंपॉर्टेंट आपको फैक्टर करना आना चाहिए। तो यहाँ पे देखिए सेवन था ना, तो अगर आप इसका ट्वेंटी इसका फैक्टराइज करते हो, फैक्टराइजेशन करते हो ट्वेंटी फोर का, तो आप इसको लिख सकते थे six into four, six into four. अब सिक्स इंटू फोर जो हमारा है, ठीक है, आप इस सिक्स इंटू फोर लिख दिया हमने, और इस, और सिक्स को थ्री इंटू टू कर दिया इसे, और फिर इसके बाद जो ये अंडर टू आ रहा है, इस टू को हमने under root two into under root कर दिया। इस तरह से इसके दो फैक्टर आ जाएंगे, एक हमारा फोर अंडर रूट टू और थ्री अंडर रूट टू। जब फोर अंडर रूट टू का मल्टीप्लाई करोगे तो ट्वेंटी फोर आ जाएगा। फिर हम दो इन दोनों को एक साथ, इन दोनों को एक साथ करके फैक्टराइज कर लेंगे तो ये हमारा तो फैक्टराइजेशन में आपको परफेक्ट होना पड़ेगा, आपने नाइन्थ में लगाया भी था। इस तरह से जब इसका ये फैक्टराइजेशन होएगा तो तीन हो गए, और फॉर पॉली जीरोस के लिए क्या करेंगे, इन तीनों फैक्टर को जीरो से इक्वेट कर देंगे तो इससे आपको x बराबर अंडर रूट टू मिलेगा, इससे x बराबर minus two under root two upon three, और इससे x is equal to minus under root two upon two. इस तरह से हम लोग उस क्यूबिक पॉलिनोमियल के सभी जीरोस फाइंड आउट कर सकते हैं। ठीक, इसके बाद देखिए नेक्स्ट इस क्वेश्चन को देखो, ये भी बड़ा अच्छा सवाल था। कह रहा था कि find k if this fact polynomial is a factor of this one.
कि अगर x square plus two x इसका फैक्टर होगा तो जब आप टू एक्स की power four plus x cube minus fourteen x square plus five plus six को इससे डिवाइड करोगे तो रिमाइंडर ज़ीरो आना चाहिए। तो हमने क्या किया, इसको पी एक्स बना लिया और इसको जी एक्स। अब हम क्या करेंगे, पी एक्स को जी एक्स से डिवाइड करेंगे। तो डिवीज़न में करेंगे तो इसका पहला टर्म टू एक्स की पावर फोर है, तो इसके हाईएस्ट करेंगे तो हम टू एक्स स्क्वायर से मल्टीप्लाई करेंगे। लाइक टर्म के नीचे लाइक टर्म लिख के सब्ट्रैक्ट करेंगे। इसके बाद माइनस थ्री एक्स क्यूब को एक्स स्क्वायर से डिवाइड करेंगे तो माइनस सेकेंड टर्म आएगा डिवीजन का। फिर मल्टीप्लाई कर देंगे तो लाइक टर्म के नीचे लाइक टर्म लिख देंगे और इसके बाद आप जब करोगे, आप जरा सा यहाँ तक, ठीक। इसके बाद करना क्या है कि एक्स स्क्वायर वाले सभी, तो जब इनको अरेंज करोगे तो 14 यहाँ पे माइनस फोर्टीन आएगा, ये प्लस सिक्स, तो ये आपका माइनस एट आ जाएगा। और यहाँ ब्रैकेट के पहले माइनस था तो ये आप ब्रैकेट के बाहर लिखो चाहे अंदर लिखो, टू के एक्स स्क्वायर लिख दिया उन्होंने। इसी तरह से यहाँ जब करोगे तो five x plus three k x बाहर आ जाएगा प्लस सिक्स। अब इसके बाद क्या करेंगे, हम इस पूरे को minus eight plus two x two k x square को जब एक्स स्क्वायर से डिवाइड करेंगे तो माइनस एट प्लस टू के से इसमें मल्टीप्लाई कर देंगे, मल्टीप्लाई करेंगे। अब इसके बाद ये डिवीजन हमारा रुक जाएगा, क्यों? क्योंकि इसकी डिग्री जो डिवाइजर हमारा है इसकी डिग्री दो है, रिमाइंडर की डिग्री एक आ गई। अब इसके बाद ही सोचना है, कह रहा था कि x square plus two x plus k इस पी एक्स का फैक्टर है। जब फैक्टर है यार तो होगा क्या कि इसका रिमाइंडर आना ही नहीं चाहिए था, रिमाइंडर जीरो, बस यहीं से करेंगे। Since g x is a factor of p x, ये तभी पॉसिबल होगा जब रिमाइंडर जीरो होगा। तो हम क्या करेंगे, इस रिमाइंडर को जीरो से इक्वेट कर देंगे। अब जब इसको जीरो से इक्वेट कर देंगे तो ये तभी जीरो होगा कि जब कि 21 plus seven k is equal to zero या two k square plus eight k plus six is equal to zero होगा। जब ये हमारा जीरो होगा, जब ये जीरो होगा तो यहाँ से के की वैल्यू माइनस ट्वेंटी वन ऐसे माइनस थ्री आ गई। अगर ये जीरो होगा तो इसको फैक्टराइज कर लेंगे, तीन के ऐसे दो फैक्टर करेंगे जिसका सम फोर आ जाए तो यहाँ से आ जाएगा। तो इस तरह से हम ये देख रहे हैं कि के की वैल्यू इससे भी माइनस थ्री आई है, इससे भी माइनस थ्री आई है, तो दोनों आ गए। तो हमने यहाँ पे के की वैल्यू थ्री लिख दी, इसलिए क्या किया, जो दोनों को सेटिस्फाइड करने लगा तो के की जगह माइनस थ्री लिख दिया हमने। जब के की जगह माइनस थ्री लिख देंगे तो हमें क्या करना था, इसके बाद क्या करना था क्वेश्चन में, and find other all zeros of the two polynomial. अब क्या करना है, अब इस पॉलिनॉमियल और इस पॉलिनॉमियल के अदर जीरोस निकालने थे। जब के की वैल्यू हमें मिल गई कितनी, माइनस थ्री, तो अब हम क्या करेंगे, अब पहले वाला पॉलिनॉमियल है तो वहाँ पे के की वैल्यू पुट अप कर देंगे। जैसे पहले क्या था, two x square minus three x minus eight minus two k जो था आपका यहाँ पे, ये अब इसमें कह रहा क्या कह रहा and find all zeros of two polynomial. जो पॉलिनॉमियल मिल रहे हैं हमारे पास, एक पॉलिनॉमियल ये मिल रहा है, एक पॉलिनॉमियल ये मिलेगा, इन सबको तो एक तो हमने यहाँ पे इसका क्यू एक्स मान लिया कि ये ये हमारा कोसिएंट आ जाएगा, इसका जीरोज निकालना फैक्टराइज करके निकाल देंगे हम लोग, ठीक। इसी तरह से जी एक्स का निकालना था तो के की वैल्यू पुटअप करके इसको जीरो से इक्वेट करके फैक्टराइज करके निकाल लेंगे हम लोग। और ये इस तरह से हम लोग पूरे जीरोस फाइंड आउट कर सकते हैं, आप प्रैक्टिस करेंगे तो लग जाएगा। इसके बाद इस क्वेश्चन को देखो, ये भी उसी तरह का क्वेश्चन है एक हमारा, ये ज़रा लेंदी क्वेश्चन है, इसको रहने दीजिए। ये NCERT में आपका है, आइए देखा जाए। ये अक्सर पूछा भी जाता है कि give example of polynomial P x, G x and Q x and R x which satisfied division algorithm. और यहाँ पे क्या कह रहा है कि पहला तो कह रहा है कि degree of P x and degree of Q x, कह रहा है कि जब डिग्री ऑफ डिविडेंड और आपका कोसिएंट बराबर होगा तो एग्जाम्पल दे दीजिए। तो उस केस में सबसे बढ़िया तरीका होता है कि आप, जैसे हमने एक एग्जांपल यहाँ पे क्या किया, पी एक्स एक क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल ले लिया और डिवाइजर हमने एक कांस्टेंट ले लिया। अगर two x square minus two x plus fourteen को आप टू से डिवाइड करोगे तो आपको ये मिलेगा। तो आप यहाँ पे देख रहे हो ये हमारा कोसिएंट है और ये हमारा डिविडेंड है, ठीक है। तो यहाँ पे दोनों की डिग्री सेम आ रही है। इट इज अ फर्स्ट, पहला एग्जाम्पल बना लिया। तो इससे क्या सीखा आपने, आप कोई भी पॉलिनोमियल लीजिए, उसको कांस्टेंट टर्म से डिवाइड कर दीजिए, अपने आप degree of P x is equal to degree of Q x मिल जाएगा। इसके बाद इसका सेकेंड एग्जाम्पल देखते हैं। सेकेंड एग्जाम्पल क्या है आपका, ये कह रहा है कि डिग्री ऑफ, है ना। अब इसके बाद सेकेंड वाले में क्या कह रहा है आपसे, सेकेंड में आपसे कह रहा है कि डिग्री ऑफ कोसिएंट और डिग्री ऑफ रिमाइंडर दोनों सेम होनी चाहिए, कुछ ऐसा एग्जाम। तो इस तरह के इन्फानाइट एग्जांपल्स है, you can select any example. तो यहाँ पे क्या एक कम कर दीजिए आप, जैसे मान लो हमने डिविडेंड को क्यूबिक पॉलिनोमियल बना लिया और डिवाइजर को क्वाड्रेटिक बना लिया। आप जब डिवाइड करोगे ऐसे तो ये क्यूबिक है क्वाड्रेटिक है, जब डिवाइड कर रहे हैं तो मान लो हमारा यहाँ पे कोसिएंट क्यू एक्स आ गया, ये रिमाइंडर आ गया। अब डिवीजन तो होगा नहीं हमारा से, तो बस मेन तो सिलेक्शन पे था खाली। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं कि क्यू एक्स की degree, this is our Q x, और हम ये देख रहे हैं और यहाँ पे ये हमारा आर एक्स है, this is our R x, दोनों की डिग्री सेम आ रही है। तो बस कंक्लूजन क्या निकला कि जब आप ऐसे इस तरह का केस लेना हो तो एक डिग्री दोनों की कम करके एग्जांपल ले लो अपने से, ठीक है। डिविडेंड की डिग्री तीन लिए तो उसकी दो ले ली, अगर डिविडेंड की डिग्री चार ले लेते उसकी एक कम कर लेते, इस तरह के आप सेलेक्ट करोगे तो बन जाएगा। इसके बाद नेक्स्ट एग्जांपल, नेक्स्ट इसका क्या था, थर्ड वाला कि degree of R x is equal to zero, degree of R x is equal to zero मतलब कोई कॉन्स्टेंट टर्म आना चाहिए, जब डिग्री है आर एक्स जीरो होगी तो कोई कॉन्स्टेंट टर्म आना चाहिए बस। तो आप क्या करिए, कोई भी कॉन्स्टेंट टर्म आना चाहिए। जैसे मान लो यहाँ पे एग्जांपल हमने ले लिया एक तो अब पी एक्स ले लिया, x cube plus two x square, g x ऐसे ले लिया। जब आप इसको डिवाइड कर रहे हो तो रिमाइंडर हमारा चार एक्स आ गया, तो ये रिमाइंडर हमारा फोर एक्स आ गया। तो फोर की डिग्री कितनी होगी, आप लिख दोगे फोर को लिख दोगे एक्स की power zero, four is a polynomial, तो इसकी डिग्री हमारी जीरो आ जाएगी। तो ये ठीक, तो ये तो हमारे कुछ हो गए हमारे, ऐसे तो बहुत सारे हैं, आप पढ़ोगे तो मिल जाएगा, लेकिन इतने काफ़ी है, इनसे आप कुछ भी लगा सकते हो, ऐसा कुछ नहीं कि नहीं कर सकते। बस आपका डिवीज़न बढ़िया आपको आना चाहिए, डिवीज़न में डाउट नहीं होना चाहिए, फैक्टराइजेशन क्लियर होना चाहिए, पॉलिनोमियल का मतलब पता होना चाहिए, जीरोस का मतलब क्या है, देन नो प्रॉब्लम। आइए हम लोग कुछ रिवीजन एक्सरसाइज में देखते हैं, कुछ क्वेश्चन बस खाली डिस्कस ही करने हम लोग को। जैसे मान लो फाइंड अ जीरो, तो जीरो के लिए क्या करेंगे, इस पॉलिनोमियल को जीरो से इक्वेट कर दोगे। इसी तरह ये भी है, है one zero of the polynomial कितना टू है, तो आपसे पूछ रहा है के की वैल्यू। जब के की वैल्यू पूछ रहा है तो क्या करोगे, पहले इस पॉलिनोमियल का नाम पी एक्स दोगे और फिर क्या करोगे आप, यहाँ पे एक्स की जगह टू लिख दोगे। जब टू लिखोगे तो जब ये क्या कह रहा है, ये जीरोज है ना, तो इसका मतलब पी टू जो होगा आपका, पी टू वो जीरोज हो जाएगा, पी टू जीरो हो जाएगा। जब पी टू जीरो हो जाएगा तो यहाँ पे हम लोग अब एक्स की जगह टू लिखेंगे तो ये हमारा फोर आएगा, प्लस ये फाइव टू जा टेन आएगा और प्लस के, देख रहे हैं, और इज इक्वल टू जीरो। तो के की वैल्यू कितनी आ रही है, माइनस फोर्टीन आ जाएगी। तो कुछ तो एकदम मुझवानी, अभी पूरी से आप देखो रिवीजन बता रहे हैं आपको, ये रिवीजन ही है, जो कुछ भी आपने पढ़ा। ये आपका क्वेश्चन नंबर कौन सा था, this is a question number third. आइए इसका आंसर देखा जाए। क्वेश्चन थर्ड का आंसर देखिए आप यहाँ दिया है, कितना आ रहा, माइनस फोर्टीन। इसके बाद फिर आइए देखा जाए कुछ क्वेश्चन और, तो लग गया हमारा। इसके बाद आगे देखते हैं हम लोग, और कुछ करना था तो सेम इसी तरह वन जीरो है तो इसी तरह क्वेश्चन को लगा लोगे। If three is a zero ये भी इसी तरह लगेगा, ठीक। If one is a zero of this polynomial तो ये वन जीरो है तो P one is equal to zero हो जाएगा। तो आप क्या करो, एक्स की जगह वन लिख करके फैक्टराइज करके सॉल्व कर लो, ये भी लग जाएगा। माइनस क्या, minus four is zero of polynomial तो P minus four is equal to zero, तो यहाँ भी वैल्यू इसी तरह निकाल लोगे। If sum of the zeros of polynomial is four, क्या कह रहा है, sum of the zero, sum of the zero का मतलब अल्फा प्लस बीटा। क्या कह रहा है क्वेश्चन पे देखिएगा ध्यान से, if sum of the zeros of the polynomial is four, sorry if sum of the zero of the polynomial is four दे रखा है, सही है, ये फोर दिया है। तो आपसे पूछ रहा है find the value of k, तो के की वैल्यू निकाल ली आपको। तो वहां पे आपने पढ़ा था माइनस बी अपॉन ए, ठीक, तो अच्छा बताओ b क्या होता था? तो जब क्वाड्रेटिक इक्वेशन होता था तो यहाँ पे b कितना होगा? B आपका हो जाएगा माइनस टू के, तो यहाँ पे माइनस तो ये हो जाएगा प्लस टू के हो गया, ठीक। और a कितना है? एक्स स्क्वायर का coefficient is equal to four आ गया आपका। के की वैल्यू कितनी आ रही है? फोर थ्री जा twelve upon two is equal to six. आप मिला लीजिए, कौन सा क्वेश्चन है ये? It is a question number eight. Eight का आंसर कितना आएगा देखिए, तो k is equal to आपका सिक्स आ रहा होगा। आइए चेक करते हैं। तो इस तरह से ओरल क्वेश्चन आप लगा सकते हो। क्वेश्चन नंबर सिक्स कौन सा था? सॉरी क्वेश्चन नंबर एट था ये, देखिए एट का सिक्स आ रहा आंसर हमारा, ये वाला क्वेश्चन था, ठीक। तो ऐसे आप कुछ भी लगा सकते हो, ये पूरा हो गया, डिवीजन पर एल्गोरिथम पता है। इसे find the zeros of the polynomial factorise करना आपको, find the zeros of the polynomial. अभी अल्फा बीटा जीरो तो आपसे पूछ रहा है alpha square plus beta square की वैल्यू क्या होगी, तो alpha square plus beta square की जगह आप क्या लिख सकते हो? आपको पता है कि अल्फा प्लस बीटा का जो होल स्क्वायर होता है ना बेटा, वो होता है is equal to alpha square plus beta square और plus two alpha beta plus two alpha beta. तो जब आप क्वाड्रेटिक इक्वेशन को इसको सॉल्व करोगे तो आपको यहाँ से अल्फा प्लस बीटा की वैल्यू मिल जाएगी और अल्फा इंटू बीटा की वैल्यू मिल जाएगी, तो अपने आप alpha square plus beta square की वैल्यू हम फाइंड आउट कर लेंगे। तो ये प्रैक्टिस करनी है आपको खाली। इसी तरह से आप देखिए ये एक सिर्फ प्रैक्टिस है। अगर ये कह रहा है कि अल्फा बीटा इसके जीरो, तो पहले क्या करोगे आप, इससे alpha plus beta into alpha into beta निकाल लोगे, तो यहाँ मान लो हो गया। फिर इसको सॉल्व करना है तो beta plus alpha upon value put up कर देंगे, तो ये भी क्वेश्चन लगा लोगे, ये भी लगा लोगे। अब ये देखिए NCERT का था कि a minus b a, a plus b या जीरोज ऑफ द ए की वैल्यू निकालनी है। जब आप ए की वैल्यू निकालनी है तो क्या करेंगे, इसमें एक फार्मूला था, पढ़ा था कि आपने कि अगर आप इसको कंपेयर करते हो तो आपने इसमें पढ़ा होगा कि एक तो था कि alpha plus beta plus gamma, alpha plus beta plus gamma is equal to कितना होता है, माइनस बी अपॉन ए, यही था ना। तो यहाँ जब कंपेयर करेंगे तो ये ए हमारा टू मिल जाएगा, बी माइनस ट्वेल्व मिल जाएगा, सी फाइव और डी माइनस वन। तो यहाँ पे एक को अल्फा मान क्या जीरोस है, तो एक को हमने अल्फा को ए माइनस बी बना लिया, बीटा को ए और गामा को ए प्लस बी। सॉल्व करेंगे अपने आप आंसर आ जाया करेगा अल्फा प्लस बीटा, या इससे आप इसका ट्राई कर लोगे, अल्फा बीटा गामा जो होता था ये आपका माइनस डी अपॉन ए। तो आपको प्रैक्टिस करनी है खाली, इसमें ऐसा कुछ भी नहीं कि नहीं कर सकते आप। If alpha beta zeros of the polynomial, तो ये भी क्वेश्चन आप सॉल्व कर सकते हो। अल्फा बीटा है तो क्या करेंगे, अल्फा प्लस बीटा की वैल्यू निकालोगे minus b upon a, alpha into beta c upon a उठा के रख दोगे।
इसी तरह से आइए लगभग चैप्टर अभी क्या कह रहा है कि जैसे डिवीज़न तो आपने सीखा ही था कि हम x माइनस टू को डिवाइड करके वेरीफाई कर लेंगे। फिर फाइंड द क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल निकालना था, इसके जीरो तो, तो फार्मूला आपको पता था। एक तो हमने ऐसे किया था कि x square minus sum of the zeros जिसे लिखते थे alpha plus beta into x और plus x alpha into beta और ये बाहर के लिख देते ऐसे इज इक्वल टू के और रिक्वायर्ड पॉलिनोमियल लिख देते थे और यहाँ पे अल्फा प्लस बीटा दोनों को जोड़ करके इनका प्रोडक्ट रख देंगे तो आंसर आ जाएगा। फिर हम लोगों ने ये भी एग्जांपल आप सॉल्व किया था obtain all zeros of the polynomial अगर इसके होंगे तो कहेंगे अगर जीरोज है तो एक एक्स बराबर अंडर फाइव बाई थ्री और दूसरा x minus under five by three तो एक x plus under five by three हो जाएगा, एक x minus under five by तो जब होगा तो आप जब फैक्टराइज करोगे तो आपको क्या मिलेगा, तो आपको ये मिल जाएगा कि x square minus five by three जो हो जाएगा वो इसका फैक्टर हो जाएगा। फिर आप क्या करोगे, इस पॉलिनोमियल को three x power four minus fifteen x square plus thirty twelve को इससे डिवाइड करोगे और फिर इसके बाद वो डिवीजन एल्गोरिथम से डिविडेंड से divisor into quotient plus remainder zero कर लोगे। तो एकदम सेम इसी तरह से ये क्वेश्चन भी आप ऐसे लगा लोगे प्रैक्टिस करके, कहीं प्रॉब्लम नहीं आने वाली, ठीक है। बस ये लग जाएगा, आप ये रिवीजन पर एक्सरसाइज आपकी हो जा रही पूरी पूरी। इस तरह से इस तरह के क्वेश्चन आपको सॉल्व करने होते हैं और ये इस पूरा जो है आपको प्रैक्टिस करनी थी, ठीक। अब जैसे जो भी करेंगे आप उसका आंसर पीछे से बस देख लीजिएगा अपना ऐसे, ये पूरी सीट का आंसर सीट है। अब इसके बाद एक्चुअली ये जो कुछ भी मैं कंटेंट पढ़ा रहा हूँ, मैंने बताया था, कल भी बताया था कि ये नगीन प्रकाशन की बुक होती है, बंसल गुप्ता राइटर, उसी से ये बुक पढ़ाई है मैंने आपको दिया है कंटेंट, ठीक है ना। और इसकी लैंग्वेज बड़ी ईजी है, तो मैं बुक देखता हूँ जिसकी लैंग्वेज सबसे इजी होती है, भरसक कर प्रयत्न करता हूँ उसी को आपको दिखाऊं कि आप बड़े आसानी से समझ सको, क्योंकि सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ होता है लैंग्वेज इजी होनी चाहिए बुक की, जिससे बच्चे बड़े आसानी से समझ सके। तो थैंक यू, आप लोगों ने मुझे सुना। अब हम लोग नेक्स्ट चैप्टर में, अब इसमें नहीं इतना खाली मेन हो चुका लगभग, बहुत आसान चैप्टर है। नेक्स्ट चैप्टर हम लोग अब लीनियर, वो लेंदी चैप्टर होता है, तो उस पर हम लोग बोर्ड पे कुछ क्वेश्चन कुछ ऐसे करके आपको सॉल्व करके दिखाएंगे, ठीक। थैंक यू. अब आगे हम लोग नेक्स्ट चैप्टर पढ़ेंगे linear equation in two variables, ठीक है। और मेरे यूट्यूब को प्लीज़ सब्सक्राइब करिए आप लोग।